हेलो नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में कुछ इस पकार से फोटो स्टूडियो का पोस्टर बनाना सिखेगे तो वीडियो को सुरू से लेके अन तक आप लोग देखते रहें ताके आप लोग भी इस पकार से फोटो स्टूडियो का पोस्टर बना सको दोस्तो इस poster को बनाने के लिए जो भी PNG PLP material यूज हुआ है उसका link मैंने description में दे रखा है आप लोग वहाँ जाके उसको download कर सकते हो लेकिन उसमें एक password लगा हुआ है जो इस वीडियो में आप लोग को 3 step में मिल जाएगा दोस्तो अगर आप लोग को PNG चाहिए तो आप लोग हमारे telegram group को join कर सकते हो दोस्तो वीडियो सुरू करने से पहले आप लोग से request करता हूँ कि अगर आप लोग ने हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो please channel को subscribe कर दीजेगा दोस्तो poster बनाने के लिए picture lab application की जुरुत परती है जिसका link मैंने description में दे रखा है आप लोग वहाँ जाके इस app को download कर सकते हो तो दोस्तो poster बनाने के लिए picture lab application को open कर लेते है application को open करते ही कुछ इस तरह का interface अमरे screen पे आ जाएगा यहाँ पे new text को हम लोग delete कर देगे उसके बाद right side corner में उपर की side पे three dot के निसान पे क्लिक करेगे नीचे scroll करके open plp file पे double click करेगे यहाँ पे plp पे क्लिक करेगे यहाँ arrow के निसान पे क्लिक करेगे और जहाँ भी हमने file को download करके save करके रखा हुआ है वहाँ से हम लोग file को open कर लेगे यहाँ पे हम लोग photo studio plp पे क्लिक करेगे open and add पे क्लिक करेगे यहाँ पे ok कर देगे उसके बाद back हो जाएगे तो दोस्तो इस पकार से हमारा plp file open हो जाएगा अब इस plp file में हमको जो भी change करना है वो change करके हम लोग अपने photo studio का poster तयार करेगे इसके लिए plus के बगल में जो icon बना है वहाँ पे क्लिक करेगे और जाहाँ भी हमको change करना है उसे delete करके या edit करके हम लोग अपने photo studio का poster तयार करेगे तो दोस्तो देख सकते हो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है अलंग का photography दोस्तो यहाँ पे आप लोग अपनी swap का नाम लिख सकते है इसके लिए plus के बगल में जो icon बना है वहाँ पे click करेगे और जाहाँ भी अलंग का लिखा हुआ है वहाँ पे pencil का icon पे click करेगे pencil का icon पे click करेगे और यहाँ पे अपने photo studio का नाम लिख देगे जैसे विवा साधी में फोटोग्राफी सभी पगार की फोटोग्राफी क्रेन पोटोग्राफी उपलद वीडियो मिक्सिंग के लिए एक मातरव स्टूडियो मिक्सिंग पॉइंट दोस्तों यहां पर आप लोग को कुछ और भी एड़ करना है तो एड़ कर सकते हो इसके लिखे हुए हुआ से हम लोग चेंज कर सकते हैं पैंसिल का आइकॉन पर क्लिक करेगे और यहां पर अपना पॉइंट डालके ओके कर देगे अब दोस्तों यहां पर देख सकते हो मैंने लिखा हुआ है पता नूरिगंज बजाज भटनी मिल के पास भटनी देवरिया दोस् अपना एड्रेस अपडेट करके ओके कर देगे अब दोस्तों यहां पर देख सकते हैं यह कॉमेंट में और भी डाला हुआ है अब बेस्ट क्वालिटी ब्रांड दोस्तों यहां पर आप लोग अपने फोटो स्टुडिय के लिए कुछ और कॉमेंट डाल सकते हो या पी इस कि इसके बार यहां पर क्लिक करके इसको पहले सही कर देते हैं इसके बार पैंसिल के आइकान पर क्लिक करेंगे और यहां पर अपना नाम लिख के कर देगे उसी पकार से दोस्तों यहाँ पर जो mobile number लिखा हुआ है उसे भी हम लोग change कर देगे अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो मैंने एक साधी विवा के जोड़े का फोटो पेंजी लगाया है इसे भी आप लोग change कर सकते हो इसके लिए प्लस के बगल में जो आइकन बनाएं वहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इसे अनलॉक कर देगे उसके बाद यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे पीछ वाले आइकन पर क्लिक करेंगे और नीचे स्क्रॉल करके टेक्सर के आईकॉन पर क्लिक करेंगे फिर यहां पर डिलीट कर देगे फिर यह गेलरी वाली ओप्सन पर क्लिक करेंगे और जहां भी हमने फोटो सेव करके रखा हुआ है वहां से हम लोग सिलेक कर लेगे यहां से यह वाली photo map select कर ले रहा हूँ उसके बाद दोस्तो इसको crop करके हम लोग सही से इतना भी हमें चाहिए उतना हम लोग select करके रख लेगे उसके बाद ok कर देगे तो दोस्तो देख सकते हूँ यहां पर मैंने change कर दिया है दोस्तों इसी पकार से आप लोग change कर सकते हो अब दोस्तों इस poster का जो background color है वो अगर आप लोग को पसंद है तो उसे भी आप लोग change कर सकते हैं इसके लिए last में जो icon बना है यहाँ पे click करेगे फिर नीचे scroll करके you पे click करेगे और इसको plus minus करके हम लोग change कर सकते हैं दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे poster का color change हो रहा है तो आप लोग को जो भी color पसंद उससे select कर सकते हो अब दोस्तों इस poster को हम लोग gallery में कैसे save करेगे इसके लिए share वाले icon पे click करेगे image format में jpg या png select कर सकते quality dimension में ultra select करेगे और save to gallery पे click कर देगे दोस्तों इस पकार से हमारा poster gallery में save हो जाएगा दोस्तों इसी पकार से आप लोग को किसी festival का या अपने shop का banner बनवाना है तो comment करके बता दीजेगा मैं उस पे वीडियो बना दूँगा जिससे आप लोग mobile से ही poster बना सको दोस्तों वीडियो अगर आप लोग को अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना जय हिन जय भारत